दोस्तों सुवागत आप सब्सक्राइब फिर से आपके अपने यूटूब चैनल के के इंटीरिय पर दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि दस वाइदस के बैडरूम में जो सिलिंग डिजाइन है उसके बारे में दोस्तों सबसे पहले हम बता देते हैं जो साइड हैं वो हमने 15-चैनल रखी है और इसी में हमने लाइट है चैनल करत और तो यहां पर हमने गोल्डeन i.n यह पूरा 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 बेस है जो वाइट कलर का रहा है तो अगर पंखे की बात करें तो पंखे के उपर हमने बरफी टाइप का design बनाया तो नहीं कह सकते यह बरफी टाइप का design है और जो चार corner हो जाते हैं चार कोर्नर समें से हमने दो corner पर डिबे बनाए है 15 इंच बाई और है पांच इंच का और 20 इंच भाई 5 इंच का एकैसे इधर बनाया है और एक इसे एज़ेटीश डिब इधर बनाया है तो दौनुमें वाएट कलर की लाइट लगाई है और इसके बाद में आपको बता दूं जो स्टीप लाइट है वो साइड में हमने वाइट के लगाई है और बीच में पंके वाले में बलू कर लगाई है तो दोस्तों कुछ ऐसा डिजाइन था यह सेलिंग का दस भाइट 10 के साहिज में हमने यहां पर इसको यहां पर ऐसे त्यार किया है और मैं आपको बता देता हूं जो आप यहां पर देख रहे हो फ्लावर वाला पैनल है और हमने यहां पर फ्लावर वाला पैनल और शकेर साहिब में बनाया है तो आप सोच रहे होगे ऐसा क्या है इसमें तो य यह ऐसे पिलर टाइब में हमने इसको त्यार कर दिया तो इसे क्या एता है कि बैडरूम में जो तिक्कत देने वाला पाइप था वो भट जाता है और इसे तूट फूट से भी बचा रहता है दोस्तों सेलिंग का जो डिजाइन आप देख पा रहे हो बहुत ही लैटर्स डिज सब कुछ होता है तो अगर आप भी अपनी घर पर पीवीसी की सेलिंग करवाना चाते हो तो करवा सकते हो डिस्क्रीप्शन में दिए गए नंबर पे आप पीवीसी से रिलेटिव कोई भी जानकारी ले सकते हो आपको हर प्रकार की जानकारी दी जाएगी दोस्तों वीडिय वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जुरूर बताना और से लिंग का जो डिजाइन हो कैसा लगा यह भी कमेंट करके आप जुरूर बताना मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नहीं कंसेक्ट के साथ